तो फ्यूचर डॉक्टर्स, जो आप लोग देख रहे थे कि एडमिट कार्ड में कुछ त्रुटियां थी उसको एनटीए ने एग्जैक्टली रिवाइज कर दिया है। तो अब आप जो भी प्रॉब्लम आ रही थी वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। एक तो प्रॉब्लम आ रही थी बच्चों के कि सर पासपोर्ट साइज फोटो जो है उसमें फिट नहीं हो रहा है, अब एनटीए ने उसको प्रॉपरली रिवाइज किया है। अब आप फर्दर जो है उसको दोबारा डाउनलोड कर लीजिए, अगर आपने कर रखा है एक बार तो उसको हटा के दोबारा डाउनलोड कीजिए और इसमें आपका एडमिट का भी कार्ड का भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। कुछ बच्चे बोल रहे थे सर पाँच पेज का एडमिट कार्ड है जिसमें कि एक पेज तो शो ही नहीं कर रहा है, पर जो भी एरर थे वो एनटीए अब रिवाइज कर चुकी है और नया एडमिट कार्ड इशू कर चुकी है। तो आप आराम से जो है वो नया एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए, उसका इंस्ट्रक्शन देख लीजिए और उसमें पासपोर्ट साइज फोटो डालना बहुत जरूरी है, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे यही पूछ रहे हैं सर उसमें पासपोर्ट साइज फोटो लगाना ही नहीं, बिना पासपोर्ट साइज फोटो का वो वैलिड नहीं होगा, एग्जामिनेशन हॉल में आपको एंट्री नहीं मिल सकती है, इसलिए ये गलती मत करना, पासपोर्ट साइज फोटो लगा के जाना और न्यू एडमिट कार्ड जो एनटीए रिवाइज करी है उसको डाउनलोड कर लेना, पुराने वाले को डाउनलोड जो अगर कर भी लिए हो तो उसको हटा दो, कोई बात नहीं, उसको फाड़ के फेंक दो, उसकी जरूरत नहीं है। जो नया एडमिट कार्ड है उसको भैया डाउनलोड कर लो और उसमें पासपोर्ट साइज लगा के तब संडे को जाना है। ये सब कुछ ऐसी गलती है जो बिल्कुल मत करना, अगर बिना इसके गए तो आप एग्जामिनेशन हॉल से हो सकता है खाली लौट सकते हैं, तो इसलिए ये गलती रिपीट नहीं करने का।